Hey everyone, welcome to Educational Hix. This is Prem Pandey. तो कैसे हो यार आप सब? I hope you all are fine and doing good in your studies. So आज हम क्या पढ़ने वाले हैं यार? आज हम पढ़ने वाले हैं Class 8 की English Honeydew book का Chapter नंबर 8 और short monsoon diary written by Ruskin Bond. ये पर्टिकुलर चैप्टर रस्किन बॉन्ड की एक बहुत ही फेमस डायरी से कुछ पन्नों को निकाल कर बनाया गया है। रस्किन बॉन्ड जब मानसून सीजन को एक्सप्लेन कर रहे थे, रस्किन बॉन्ड के बारे में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता दूं, रस्किन बॉन्ड थे इंग्लैंड के, लेकिन रहते थे वो इंडिया के मसूरी में। आप जानते हो मसूरी एक हिल स्टेशन है, वहीं पर रस्किन बॉन्ड रहते थे। और रस्किन बॉन्ड ने बरसात के सीजन में अपने अगल-बगल जो कुछ भी देखा, जो हम जैसे कॉमन इंसान नहीं देख सकते थे, उन चीजों को रस्किन बॉन्ड ने इस चैप्टर में अपने वर्ड्स के थ्रू एक्सप्रेस किया है। तो यार ये चैप्टर बहुत ही मजेदार है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमने ऑलरेडी Class 8 English और Class 8 Science की एक प्रॉपर प्लेलिस्ट बना के मैक्सिमम चैप्टर्स अपलोड कर दिए हैं। अगर आपने उन वीडियोस को अभी तक नहीं देखा यार, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको चैप्टर वाइज लिंक मिल जाएगी। Please click on the link and watch those videos. अगर आप नए हो हमारे चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो यार, बेल आइकन को भी प्रेस करना ताकि हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले किसे मिले, आपको मिले। So let's start line by line explanation of a short monsoon diary written by Ruskin Bond. Before you read, आपको पढ़ने से पहले क्या जान लेना चाहिए? Do you know what a diary is? क्या आपको पता है डायरी क्या होती है? It is a record of personal experiences written day after day over a long period of time. अगर हम अपनी पर्सनल एक्सपीरियंस, आज हमने क्या फील किया, आज हमने क्या एक्सपीरियंस किया, हमने कल क्या एक्सपीरियंस किया था और हम कल क्या एक्सपीरियंस करेंगे, इन चीजों को अगर हम डेली किसी एक नोटबुक में लंबे समय तक लिखते हैं तो हम उसे डायरी का नाम देते हैं। समझ गए? You can also use a diary to note down things you plan to do immediately और इन फ्यूचर। तुम डायरी का यूज कर सकते हो जब तुम्हें कुछ अभी तुरंत में कुछ करना है या तुम्हें फ्यूचर भविष्य में कुछ करना है, उन चीजों को नोट डाउन तुम अपनी डायरी में कर सकते हो ताकि तुम्हें हमेशा याद रहे कि तुम्हें क्या करना है। One of the most famous diaries published as a book is the diary of Anne Frank. आज तक की सबसे इंटरेस्टिंग डायरी जो कि बुक के तौर पर पब्लिश किया गया है, जो आज लोगों द्वारा बुक के माध्यम से पढ़ा जाता है, वो है the diary of Anne Frank. यार the diary of Anne Frank ना एक नॉवेल हमारे क्लास टेंथ, जब हम क्लास टेंथ में पढ़ते थे ना, तब एक नॉवेल आती थी the diary of Anne Frank. उस पर्टिकुलर नॉवेल में ना एनी फ्रैंक के द्वारा लिखी गई डे टू डे में डायरी में क्या-क्या उन्होंने एनी फ्रैंक ने अपने जीवन में एक्सपीरियंस किया, अपने आगे चलकर जब वो बड़ी हो गई तब उन्होंने क्या कुछ एक्सपीरियंस किया, इन चीजों को एनी फ्रैंक ने एकदम खुल के डिस्क्राइब किया है the diary of Anne Frank में। ठीक है, तो आज तक की सबसे फेमस डायरी जो कि बुक के तौर पर पब्लिश हुई है वो है the diary of Anne Frank. Here are few extract from Ruskin Bond's diary in which he portrays the silent miracles of nature and life's little joys and regrets. अब जो ये पर्टिकुलर चैप्टर है ये रस्किन बॉन्ड की डायरी से कुछ पन्ने लिए गए हैं इस चैप्टर को लिखने में, in which he portrays the silent miracles. इस पर्टिकुलर चैप्टर में रस्किन बॉन्ड ने अपने नेचर, अपने प्रकृति में हो रहे एकदम शांति से हो रहे चमत्कारों के बारे में बताया है और जीवन की जो छोटी-छोटी खुशियां हैं, जो छोटे-छोटे दुख हैं, उनके बारे में इस चैप्टर में रस्किन बॉन्ड ने एक्सप्लेन किया है। रीड ऑन, चलिए पढ़ते हैं। चलो फर्स्ट पार्ट हम इस वीडियो में कवर करेंगे और सेकंड पार्ट हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। जून 24, 24 जून से लेकर 23 मार्च के बीच में रस्किन बॉन्ड अपनी डायरी में जो कुछ भी लिखते हैं मानसून सीजन के बारे में वो इस पर्टिकुलर चैप्टर में बताया गया है। चलो स्टार्ट करते हैं। 24 जून को मसूरी में कैसा मौसम था, कैसा दिन था, यहां से ये चैप्टर स्टार्ट है। The first day of monsoon mist. Ruskin Bond लिखते हैं कि 24 जून का जो दिन था ना, आज पहला दिन था जब बारिश की कुछ हल्की फुल्की बूंदें हमें आसमान में दिखाई पड़ी थी। मानसून मिस्ट का मतलब क्या होता है? बरसात आने से पहले हल्की फुल्की बूंदाबांदी होती है ना, उसी को हम मिस्ट कहते हैं। मिस्ट की अगर हम शुद्ध हिंदी बात करें तो धुंध कहते हैं मिस्ट को। आपने देखा होगा कि ठंडियों के मौसम में कोहरा पड़ता है, फॉग। आपने देखा होगा कि जब कोहरा पड़ता है तो आपको अगल-बगल कुछ भी नहीं दिखाई देता, लेकिन जब मिस्ट पड़ता है, जब धुंध आती है ना, तो थोड़ा हल्का फुल्का दिखता है, लेकिन होता तो ये कोहरे जैसा ही है। ठीक है, तो रस्किन बॉन्ड कहते हैं आज पहला दिन था जब आसमान में हमें बारिश की कुछ हल्की फुल्की बूंदें, मिस्ट दिखाई पड़ा था। And it's strange how all the birds fall silent as the mist comes climbing up the hill. और ये बहुत ही अजीब था कि सारे पक्षियां, जो सारे बर्ड्स थे ना, वो शांत पड़ गए थे। जैसे जैसे ये मिस्ट, जैसे जैसे ये धुंध पहाड़ों पर चढ़ रहा था, जैसे जैसे ये बारिश की बूंदें पहाड़ों को ढक रही थी ना, हिल, ये जो पहाड़ था ये पूरी तरीके से शांत पड़ गया था, कोई भी पक्षी चहचहा नहीं रही थी। Perhaps that's what makes the mist so melancholy. Ruskin Bond कहते हैं शायद यही चीज है जो मिस्ट को, जो धुंध को इतना उदासीन बनाती है। क्यों? यहां पर देखो मिस्ट को, धुंध को उदासीन बताया गया है, मेलांकोली बताया गया है। क्यों बताया गया है? दो रीजन है। क्या क्या? देखो, एक तो केवल ये पहाड़ों को नहीं ढकता है, केवल धुंध आने से पहाड़ ही नहीं ढक जाते, बल्कि जो मिस्ट है ना वो पहाड़ों को एक शांति की चादर उड़ा देती है। दैट मीन्स कि जैसे जैसे मिस्ट पहाड़ों पर पड़ना स्टार्ट होती है ना, पूरा पहाड़ एकदम शांत हो जाता है, कोई भी आवाज वहां पर नहीं आती है। Only an hour ago the trees were ringing with bird song. Ruskin Bond बता रहे हैं कि अब से इस मिस्ट के आने के एक घंटे पहले की बात है कि जितने भी पेड़ थे वो गुनगुना रहे थे पक्षियों के गानों से। And now the forest is deathly still, और अब पूरा जंगल ऐसे शांत पड़ा हुआ है जैसे कोई मर गया है। डेथली स्टिल का मतलब ऐसे शांत हो जाना जैसे किसी की डेथ हो गई हो, ठीक है। And now the forest is deathly still, और अब पूरा जंगल बहुत ज्यादा शांत है। As though it were midnight, ऐसा लग रहा है कि आधी रात का समय है, ठीक है। Through the mist Bijju is calling to his sister, इसी धुंध के बीच में से, इसी हल्की फुल्की बूंदाबांदी के बीच में से बिज्जू नाम का लड़का अपनी बहन को बुला रहा है। I can hear him running about on the hill side. Ruskin Bond कहते हैं कि मैं बिज्जू की आवाज सुन सकता हूं कि बिज्जू पहाड़ों की तरफ कहीं पर दौड़ रहा है, but I can not see him, लेकिन मैं बिज्जू को देख नहीं पा रहा हूं। 24 जून का दिन खत्म होता है और अब अगली सुबह 25 जून की होती है। 25 जून को मसूरी में क्या कुछ होता है और रस्किन बॉन्ड ने क्या कुछ देखा, चलिए पढ़ते हैं। Some genuine early monsoon rain, warm and humid. यहां पर क्या हुआ, 25 जून को रस्किन बॉन्ड लिखते हैं कि आज सचमुच मसूरी में कुछ बारिश हुई। जेन्यून का मतलब रियल, आज वाकई में मसूरी में कुछ बारिश हुई। आज पहला दिन था बारिश का मसूरी में, वार्म एंड ह्यूमिड, और आज इस पहली बारिश की वजह से वातावरण में काफी गर्मी बढ़ गई थी और काफी ह्यूमिडिटी, नमी बढ़ गई थी। And not that cold high altitude stuff we have been having all year. Ruskin Bond बताते हैं कि आज की बारिश बिल्कुल वैसी नहीं थी जैसी बारहों महीने हमारे यहाँ बारिश होती है। मसूरी में क्या होता है, बारहों महीने बारिश होती रहती है, लेकिन वो बारिश पहाड़ों के ऊपर होती है जिससे ठंड बढ़ जाती है। लेकिन रस्किन बॉन्ड कहते हैं कि आज की बारिश वैसी बिल्कुल भी नहीं थी। आज की बारिश की वजह से एनवायरनमेंट में गर्मी बढ़ गई थी और ह्यूमिडिटी, नमी बढ़ गई थी। The plants seem to know it too. Ruskin Bond बताते हैं कि ऐसा लगता है कि पौधों को भी ये पता चल गया था कि बारिश का मौसम आ चुका है। कैसे पता चल गया था? क्योंकि the first cobra lily rears its head from the ferns. Author बताते हैं कि कोबरा लिली नाम का एक पौधा है जो कि बरसात के मौसम में सबसे पहले खिल जाता है, ठीक है। तो जो कोबरा लिली नाम का पौधा है वो अपने सर को बाहर निकाल लिया है, रियर कर लिया है। जैसे ये देख रहे हो, ये कोबरा लिली का ही पेड़ है। कोबरा लिली का पेड़ ने अपने सर को बाहर निकाल लिया है। कहां से? फ्रॉम द फर्न्स, अपने इन रोएदार पत्तों के बीच में से अपने सर को बाहर निकाल लिया है कोबरा लिली नाम के पौधे ने। और ऑथर को ये कोबरा लिली नाम का पौधा कहां दिखाई दिया? As I walk up to the bank and post office. जब ऑथर बैंक जाता आता था, जब ऑथर पोस्ट ऑफिस जाता था आता था, तो वो देखता था कि बगल में सड़क के कोबरा लिली नाम का जो पौधा है वो अपने सर को बाहर निकाल लिया है। ऐसा लग रहा है कि अब इसे भी पता चल गया है कि बारिश का मौसम आ चुका है।
The mist affords a certain privacy, चूंकि इन्वायरमेंट में काफी धुंध था, काफी मिस्ट था, इसकी वजह से पूरा जो इन्वायरमेंट था वो एक प्राइवेट सा हो गया था, कुछ ज्यादा कुछ दिखाई नहीं दे रहा था अगल बगल, और इस वजह से मिस्ट की वजह से इन्वायरमेंट में प्राइवेसी सी छा गई थी, एक गोपनीयता आ गई थी। A school boy asked me to describe the hill station. तभी एक स्कूल जाने वाले बच्चे ने रस्किन बॉन्ड से पूछा कि अगर आपको हिल स्टेशन और वैलीज, घाटियों को एक सेंटेंस में, वैली का मतलब क्या होता है, आपने देखा होगा कि ये जो पहाड़ है, पहाड़ ऊंचा होके जब नीचे जाता है, फिर जब पहाड़ स्टार्ट होता है तो ये जो बीच का जो लेबल लैंड है, ये, ये जो समतल जमीन दिख रही है आपको जहां पर लोग रहते हैं, इसी को हम वैली कहते हैं। ठीक है, तो एक स्कूल जाने वाले बच्चे ने रस्किन बॉन्ड से पूछा कि हिल स्टेशन और वैली को अगर आपको एक वाक्य में डिस्क्राइब करना हो तो आप क्या कहेंगे। रस्किन बॉन्ड के मुंह से केवल इतना निकला कि a paradise that might have been. Ruskin Bond ने हिल स्टेशन और वैली को एक लाइन में डिस्क्राइब कर दिया। उन्होंने कहा कि a paradise that might have been, एक स्वर्ग जो कभी शायद रहा होगा। अभी क्यों नहीं है? क्योंकि अभी मिस्ट आने की वजह से सब कुछ ढक गया है, कुछ भी दिखाई नहीं पड़ रहा है। और इसीलिए रस्किन बॉन्ड ने हिल स्टेशन को और वैलीज को क्या कहा है? एक जन्नत कहा है जो शायद कभी यहां पर रही होगी, अभी नहीं है। क्यों? क्योंकि अभी वो ढक गई है, अभी वो दिखाई नहीं दे रही है। 25 जून का दिन खत्म होता है। अब नेक्स्ट डे जून 26 को यहां पर कुछ भी नहीं लिखा गया है। जून 27 को रस्किन बॉन्ड अपनी डायरी में क्या कुछ लिखते हैं, चलिए पढ़ते हैं। The rains have heralded the arrival of some seasonal visitors. अब यहाँ पर बारिश का मौसम मसूरी में आ चुका था और बारिश के मौसम ने अनाउंस कर दिया था। हेराल्डेड का मतलब ये बता दिया था कि बारिश के मौसम के साथ-साथ कुछ सीजनल विजिटर्स भी आ रहे थे। अब बारिश का मौसम आ चुका था और इसीलिए हर साल मसूरी में बरसात के मौसम में आने वाले जो जानवर थे, जो पक्षी थे, वो भी आ चुके थे, जैसे कि लेपर्ड आ चुका था और उसके साथ-साथ हजारों की मात्रा में लीचेस भी मसूरी में देखे जा सकते थे बरसात के मौसम में। ठीक है, आगे क्या बताते हैं रस्किन बॉन्ड, कहते हैं कि yesterday afternoon the leopard lifted a dog from near the servants quarter below the school. Ruskin Bond बताते हैं अभी कल दोपहर की ही बात है कि इस लेपर्ड ने क्या किया था, इस लेपर्ड ने एक कुत्ते को उठा लिया था। कहां से? नौकरों के कमरे में से। नौकरों का कमरा कहाँ है? स्कूल के नीचे है। जो एरिया में स्कूल है उस स्कूल के नीचे नौकरों का कमरा है और वहां से लेपर्ड ने एक कुत्ते को उठा लिया था और गया मार के खा गया। In the evening it attacked one of Bijju's cows. और शाम की बात है, कल शाम में क्या हुआ कि बिज्जू की गायों पर इस लेपर्ड ने अटैक कर दिया, लेकिन fled at the approach of Bijju's mother. लेकिन जैसे ही बिज्जू की मां को उसने देखा कि बिज्जू की मां उसकी तरफ आ रही है, who came screaming imprecations, बिज्जू की मां उस लेपर्ड को स्क्रीमिंग मतलब गालियां देती हुई, गालियां चिल्लाती हुई उस लेपर्ड की तरफ आ रही थी और जैसे ही लेपर्ड ने ये देखा, लेपर्ड भाग खड़ा हुआ। As for the leeches, I shall soon get used to a little bloodletting every day. Author बताते हैं कि जहां तक लीचेस की बात है, जहां तक जोक की बात है, लीचेस क्या होता है, आपकी बॉडी में अगर जोक चिपक गया ना तो वो जल्दी छोड़ता नहीं है, वो आपकी बॉडी से खून निकाल कर ही, खून चूस कर ही छोड़ता है आपकी बॉडी को, ठीक है। तो यहां पर रस्किन बॉन्ड बताते हैं कि जहां तक लीचेस की बात है, I shall soon get used to a little blood letting, मुझे जल्द ही आदत हो जाएगी कि थोड़ी बहुत मेरे बॉडी से तो खून निकलेगा ही हर दिन, हर दिन मैं कहीं ना कहीं घूमने जाऊंगा और इस बात की मुझे आदत हो जाएगी कि हर दिन कहीं ना कहीं मेरी बॉडी से थोड़ा बहुत तो खून निकलेगा ही, क्योंकि इन लीचेस का कोई भरोसा नहीं है, कहां और कब आके बॉडी से चिपक जाएंगे कुछ पता नहीं है। Other new arrivals are the scarlet minivets. Ruskin Bond बताते हैं कि बरसात के मौसम में और भी कई, अ, जानवर हैं जो मसूरी में आते हैं, जैसे कौन से थे, स्कारलेट मिनीवेट्स। स्कारलेट मिनीवेट्स बहुत ही छोटी पक्षी होती है। स्कारलेट मिनीवेट्स पक्षियों के जो मेल होते हैं वो रेड कलर के होते हैं और द फीमेल्स आर येलो, और जो फीमेल होती हैं वो येलो कलर की होती हैं। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो ये स्कारलेट मिनीवेट्स थे वो भी बरसात के मौसम में मसूरी में आ गए थे और ये क्या कर रहे थे, flitting silently among the leaves like brilliant jewels. ये पक्षियां ऐसे फुदक रही थी, ऐसे फ्लिट कर रही थी। फ्लिट का मतलब उछलना कूदना, ठीक है। तो ये पक्षियां इतने शांति से कूद रही थी अमंग द लीव्स, पत्तों पर इतने शांति से ये पक्षियां कूद रही थी, उछल कूद कर रही थी, जैसे कि एक चमकदार गहना हो, जैसे कि एक चमकदार आभूषण हो। No matter how leafy the trees, these brightly coloured birds can not conceal themselves. कोई फर्क नहीं पड़ता कि पेड़ पे कितने ज्यादा पत्ते हैं या पेड़ कितना ज्यादा लीफी है, कोई फर्क नहीं पड़ता इस बात से। ये जो स्कारलेट मिनी पक्षियां हैं ना, दीज ब्राइटली कलर बर्ड्स, ये चमकदार रंगों वाली जो पक्षियां हैं, ये अपने आप को कहीं पर भी रहें वो अपने आप को छुपा नहीं सकती हैं। Although by remaining absolutely silent, वो बात अलग है कि अगर स्कारलेट मिनीवेट्स पूरी तरीके से शांत हो जाएं, they sometimes contrive to go unnoticed. कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि वो इस, इस चीज में सफल हो जाएं कि उन पर कोई ध्यान ना दे अगर वो पूरी तरीके से शांत रहे, वरना इन पक्षियों को कितना भी छुपा लो, इनके चमकदार रंगों की वजह से ये दिख ही जाती हैं। Along come a pair of drongos, in scarlet minivets पक्षियों के साथ पेयर ऑफ ड्रोंगोस, ड्रोंगोस पक्षी होती है, एक बर्ड, एक सॉन्ग बर्ड होता है, एक गाना गाने वाली पक्षी होती है, ठीक है, ड्रोंगोस। और ये बहुत ज्यादा एग्रेसिव होते हैं, मतलब बहुत ज्यादा लड़ाकू किस्म के होते हैं। तो यहाँ पर ऑथर बता रहा है कि स्कारलेट मिनीवेट्स के साथ ड्रोंगोस भी आ गए थे। ड्रोंगोस जो थे वो बहुत ही ज्यादा एग्रेसिव थे, मतलब बहुत ही ज्यादा नटखट थे। चेजिंग द मिनीवेट्स अवे, ये क्या कर रहे थे, ये स्कारलेट मिनीवेट्स पक्षियों को यहां से भगा रहे थे, ठीक है। नाउ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पेज पर।
Tree creeper moves rapidly up the trunk of a oak tree. एक पेड़ की लता है जो बहुत तेजी से अपने बगल वाले बलूत के पेड़ पर चढ़ रही है, उसके ट्रंक तक, उसके तने तक चढ़ चुकी है। क्रीपर का मतलब क्या होता है? क्रीपर लताएं होती हैं। आपने देखा होगा कि पेड़ की लताएं होती हैं, जैसे बरगद के पेड़ में होता है, तो लताएं क्या होती है, अपने अगल बगल वाले किसी भी पेड़ पर चढ़ जाती हैं। तो वही यहाँ पर बताया गया है कि एक पेड़ की लता है जो अपने बगल वाले ओक ट्री, बलूत के पेड़ पर बहुत तेजी से चढ़ रही है और ट्रंक तक, उसके तने तक चढ़ चुकी है। Snapping up insects all the way. ये जो क्रीपर थी ये अपने साथ साथ छोटे मोटे इंसेक्ट्स को भी साथ में लेकर ऊपर चढ़ रही थी। स्नैपिंग का मतलब क्या होता है? टू टेक समवन, किसी को साथ में लेकर चलना या ऊपर चढ़ना, ठीक है। तो ये जो लताएं थी ये अपने साथ साथ छोटे मोटे इंसेक्ट्स को भी साथ में लेकर पेड़ पर चढ़ रही थी। Now that the rains are here, और अब बारिश का मौसम आ गया था, तो there is no dearth of food for the insectivorous birds. ऐसे पक्षियां जो कीड़े मकोड़े खाकर जिंदा रहते हैं, उनके लिए अब खाने की कमी नहीं थी, उनके लिए अब फूड का डर्थ नहीं था। डर्थ का मतलब स्कैरसिटी, कमी। अब उनके लिए खाने की कमी नहीं थी क्योंकि बरसात का मौसम आ गया था और बरसात के मौसम में बहुत सारे छोटे मोटे कीड़े मकोड़े हमें दिखने को मिल जाते हैं। नाउ अब यहां तक आ गए हो तो कंप्रहेंशन चेक क्वेश्चंस को भी देख लो। पहला क्वेश्चन क्या है कि why is the author not able to see Bijju? Author Bijju को क्यों नहीं देख पाता है? हमने चैप्टर में पढ़ा था ना कि बिज्जू अपनी बहन को बुला रहा था, लेकिन ऑथर उसे देख नहीं पाता है क्योंकि अगल बगल बहुत ज्यादा धुंध होती है। तो हम इसका आंसर क्या लिखेंगे? हम लिखेंगे कि the author is not able to see Bijju as there is so much mist in the environment. ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू क्या होगा? What are the two ways in which the hills appear to change when the mist comes up? वो कौन से दो तरीके हैं जिस तरीके से पहाड़ अपने आप को बदल लेती है जब मिस्ट आती है, तो जब धुंध आती है तो पहाड़ कैसे बदल जाते हैं, वो कौन से दो तरीके हैं? तो पहला क्या है? मिस्ट कंसील्स द हिल. जो मिस्ट होती है, जो धुंध होती है, वो पहाड़ों को ढक लेती है, पहाड़ दिखना बंद हो जाते हैं। पहला चेंज तो ये है। दूसरा क्या है? Mist blankets the whole hill in silence. जो मिस्ट है, जो धुंध है, वो पूरे पहाड़ी को एक अजीब सी शांति से ढक देती है। तो आई होप ये दोनों क्वेश्चंस आपने आसानी से कर लिए होंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा यार तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि हम ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करते रहते हैं। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।